जो घटना उस रात घटी थी वो कभी भूलाए नहीं भूली जा सकती है हमारे बहुत भीया किसी ना किसी रूप में मौजूद हैं और मैं उनके लिए कुछ पंतियां पढ़ूंगी एक गीत आया था बहुत पुरा ना कि ना था मंजूर किसमत को है हो साथ यो जियो वाह पुद्ध पुद्ध जाए न था मन्जूर किसमत को न थी मर्जी बहारों की नहीं तो मेरे गुलसन में नहीं तो मेरे गुलसन में दमी क्या थी बहारों मुझे तेरी आ महाबत का सारा मिल गया अगर तू का नहीं आता अगर तू का नहीं आता मुझे तेरी आ महाबत का सारा मिल गया अगर भीया घर पे होते थे तो मुझे तो मुझे तेरी आता मैं जिस जिस कारकम में गई हमारे भीया मुझे वहां मौझूद मिले मेरा एक कारकम उन्नाव छेतर में था और आखरी बार भीया में वहीं मिले थे एक कारकम मेरा अधने राजुय अदव जी कि यहां हो रहा था उस बार भीया पहुंचे पूरी रात रहे लेकिन आखरी बार उस कारकम में मुलाकात हुई उसके बाद मेरे पास रात्री को दस बजे पदम भाई का फोन पहुंचा और जब उस फोन को मैंने अटेंड किया जब मालूम चला कि ऐसी दुर घटना घट गई मैंने का कि उस हादसे में सुरप्छित तो हैं सब और जब पदम भाई ने जवाब दिया कि जानकारी तो ये मिली कि बववा नहीं रहे मैं घवडा गई और इतनी घवडा गई कि मैं दोड के मा के पास पहुंची मैंने मा से का मेरी मा के पास से बार मिलने गए थे बववा भाईया और जब मा को जब पता चला तो उसी वकत वो भी वैट के रोने लगी क्योंकि बवा भाईया के बल कलाकार नहीं थे के बल ढोलक बादक नहीं थे दिल को जीतने वाले कलाकार थे दिल को जीतने वाले कलाकार ते ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसके दिल को उन्होंने जीता ना हो किसी के भी साथ वजाया हो किसी के भी साथ रहे हो लेकिन किसी कलाकार से उनकी बुराई नहीं होई कभी और जब उस समय को याद करती हूँ उस समय की घटना को याद करती हूँ ऐसा लगता है विश्वासी नहीं हो रहा है कि वो हमारे बीच नहीं है जब मालूम हुआ तो देखिए एक भाव लिया कि हम लोगों की हालत तो जैसी थी वैसी थी ही लेकिन उन्नाओं की हर एक गली सवाल कर रही थी उन्नाओं की हर एक गली पूछ रही थी कि बताओ बहुआ है कहां बताओ बहुआ है कहां और हर गली का ये सवाल हुआ बच्चा बच्चा रोने लगा और जब ये आवाज घर तक पहुंची सोचो जब नगरवासियों का ये हाल होगा तो घरवालों का क्या हाल हो रहा और हाले कैसा रहा होगा हाले कैसा रहा होगा दर्दे कितना सहा होगा आखेरी स्वासु पल बेटा आखेरी स्वासु पल बेटा जो तुने मा कहा होगा आखेरी स्वासु पल बेटा जो तुने मा कहा होगा तुन मा क्या कह रही है कभी जाने नहीं देती समय वो टल गया हो अगर तेरे पिछूडेने का पता मुझे चल गया हो अगर उस दिल रोक लिया होता पिछूडेने का पता मुझे पिछूडेने का पता जो गया होता नमी आखों की बत लाती मेरे दिल में गम था कितना कोई भूले भला कैसे कोई भूले भला कैसे उस वक्त को कोई कैसे भोल सकता है कोई भूले भला कैसे दिया गहरा जकं कितना मेरे पूरे उन्नावासी और हर छेत्र का व्यक्तिये नहीं कि कलाकारी हर छेत्र में जहां जब हुआ वया जाते थे सब उन्हें बहुत प्रेम करते थे ये घटना घटी थी लेकिन चरासी उमीद का चराग जल जाता मेरे दिल में उमीदों का दिया गर जल गया हो कभी जाने नहीं देती समय वो टल गया हो तेरे जाने अगर तेरे पिछूडेने का पता उन्हें क्योंकि ये सच्चाई है कहां कहां से भुलाएंगे उनको कितना भी प्रियास कर लीजे लेकिन कभी नहीं भूल पाएंगे जब जब भी कीर्टन होगा जब जब भी ढोल पर ताल वजेगी जब जब भी कीर्टन की चर्चा होगी तो सबसे पहले एक नाम आजाएगा बववा पांडे और वो कोई भी नहीं भूला सकता क्यों? भाई की जान थी उसमें भाई की जान थी तुझ में पिता का तू दुला रा था कलाकारी की दुनिया में कलाकारी की दुनिया में चमकता एक सितारा था बिधाता से जो मांगा था कुछ दिन बाद जब मैं पिता जी से मिल ले आई जब वो हाल पिता का देखा और क्यों न हो ऐसा हाल पूरे घर में एक उदासी सी छाई थी छोटी सी बिटिया मैंने देखा ननी सी बिटिया जो कहती मेरे पापा आएंगे पापा आएंगे उसके दुख को देख करके हिर्दे जिससे फट गया मेरा पिता जी की आलत देखी मुझसे देखा नहीं गया मैं बहुत ज़्यादा नहीं रुपाई क्योंकि वो कष्ट जो पिता को होता है मा तो रो के कह लेती है लेकिन एक पिता है सोचिये कि उस पर क्या बीटती है जो घर को समालने के लिए रो भी नहीं पाता है और इतना दर्द अगर वो सहे तो सहे कैसे बिधाता से जो मांगा था बचन बो पल गया होता कभी जाने नहीं देती समय भोटल गया होता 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 एक बार आप लोग भी देखिए आस रहते जहां पर हो सदा की रितन जहां पर हो भजने की रितन तो मिलने की आस मेरे साइद कहीं से फिर मिल जाए साइद कहीं से फिर मिल जाए अगल मेरा मुझे हमेशा मेरा नाम नहीं लिया बहुआ वियाने कहते थे बच्चा बहुआ बेटा कभी नहीं कहा कि कल्पना और वही प्यार मुझे मारे पिताजी ने दिया मारे सचिन भाई ने दिया लेकिर कई न कई बहुआ भाया आपकी कमी खल रही है जहां पर हो भजन की रितन तो मिलने की आस मेरे अगर मेरा बिदाता अगर ये कर देता कि मुझे अगर आपसे पहले लेता अगर मेरा तेरे बदिले ये जीवन डल गया होता कभी जाने नहीं देती कभी जाने नहीं देती समय वो टल गया रहो अगर तेरे पिछूडे ने कावा समय वो खर यहां यहां की तन की न्यू डालने बाले और मैं चाहूंगी कि जब तक कल्पनद वेदिक कीरतन गाएगी मैं यहां कलाकार के तोर पर न भुलाई जाऊं यहां हमेशा कीरतन होता रहे हमारे बहुआ भया की याद में और जिस किसी भी तरह से उसकी बहन का आपको सयोग जो बन पड़ेगा वो करूंगी आप जैसे चाहेंगे सिर्फ एक फोन करिएगा मैं ही नहीं आप कीरतन की दुनिया में किसी को भी फोन करके बस इतना कह देना कि बहुआ भया के लिए कोई मना नहीं करेगा संजे भीया से हमारी बात हुई संजे भीया ने कहा कारका में वहां आएंगे संजे भीया ने कहा कि बहुआ भया का कारका में उसके लिए तो जान हाजिर है बहुआ के लिए तो मैं जान भी दे दूंगा और जहां मेरी जरूरत होगी वहां मैं खड़ा नजर आऊंगा और ये केवल संजे भाईया नहीं ये कोई भी है की इतन का हर एक स्रोता बहुआ भाईया के लिए ततपर खड़ा है और मैं पिताजी से भी चाहूंगी कि मुझे कभी अपने से दूर मत करना क्योंकि बहुत लगाओ था और वही प्रेम आप लोगों से मिल आ है तो हमेशा वो हमारे बीच में जीवित रहेंगे ये विस्वास है मुझे वो जाएंगे नहीं वो जीवित रहेंगे हमेशा दया सब जंडे स्वर्रे की है बात उनकी निराली थी जवाबी की तनकी तो ये निगम जिननी हूँ ये डाली थी बहुआ भया पूरी तनमेता के साथ रहते थे दादा मारे निगम जी जिनसे मेरी मुलाकात तो नहीं हुई है लेकिन यहां आके पता चला कि वो कितने व्यक्तित के धनी थे जो हर किसी के जुवान पर उनका नाम मिला तो तो कल पुना तो कल पाती गुजर वो कल गया होता कभी जाने नहें देती समय मोटल गया होता अगर तेरे विछूडेने का बता मुझे जर्या तो कि संतोस मामा इतना कश्ट मुझे इसलिए हो रहा है कीर्टन में बहुत से कलागार है मेरे मैं दो वहने हो भाई नहीं है लेकिन जब मैं कीर्टन में आई तो मेरी वो कमी भी पूरी हो गई थी मुझे कीर्टन ने भाई दिया था लेकिन इतनी जल्दी छीन लिया मुझे ये विश्वास ही नहीं होता है इस्वर से प्रार्थना करती हूँ कि एक बार फिर से बहुआ भाईया को इस धर्ती पर ला देजे एक बार फिर से किशी न किशी रूप में वो आ जाएं और हम सबकी जो दिलों में एक कमी है जिसे कोई पूरी नहीं कर सकता उसे केबल बहुआ भाईया कर सकते तो उसको दुवारा इस धर्ती पर ला दीजिए मुझे तेरे जाने का बता जो चल गया हो कभी जाने नहीं देती समय वो टल गया हो ता अगर तेरे पिछूडेने का पतावा मुझे चल गया हो ता मैं सभी से प्रार्थन करती हूँ कि हमेशा साइध है कि उन्नाव जिले से कम बहुआ पांडे जी के नाम से जादा जाना जाता है तो एक बार चाहूँगी कि सभी लोग खड़े हो जाईए और दो मिनिट के लिए मौन धारन करके उनकी आत्म सांतिये तो आप लोग दो मिनिट के लिए मौन धारन करेंगे हरियो हरियो स्रिधान जली गाने का तुरुभाग समझती हूँ अपना कर जो मुझे यह समया देखने को मिला है मेरा अधनिया रिंकी जी आ रही है मैं कुछ नहीं कह सकती बस